हेलो फ्रेंड वेलकम टियूर ओन चैनल डिली स्टॉक तो आज हम बात करने वाले हैं बिर्ला केबल कंपनी के बारे में और शेयर के बारे में बताएंगे कि आपको लॉंग टम पर्स्पेक्टिव के सबसे आपको इस केबल रिलेड़ कंपनी के अंदर इंवेस्टमेंट करना या नहीं करना है एस वेलेज में कंपनी की बात करो तो एक कंपनी बहुत ही पूरा निदेज फाउंड ये कंपनी हुए थी नाइंटी नैंटी नेटी टू में और इस कंपनी के बारे में डिस्रिप्टिव फंडामेंटल टेक्निकल आपको कौन से प्राइस लेवल पे आप सबसे बने तो हम जान लेती की कंपनी काम क्या करती और कौन-कौन से स्टर मेक्ट इसकी स्टर के कंपनी ब्सके तरह के market में इसके पास variety है और उसके तरह इस company का अच्छा सा wide range of portfolio के एकाने का अच्छा सा company का business भी हो रहा है copper copper के wire हो गए या फिर fiber के या फिर optical fibers इस तरह के बहुत सारे जो fibers की जो related जो specialty wires होते हैं उसके अंदर face value of 10 rupees के उपर इसका जो dividend yield है वो है सिर्फ 0.91 percentage हाला कि अगर आप इस company में निवेश करते हो तो long term के हिसाब से आप इस company में प्राइस depreciation के हिसाब से आप इस company में निवेश कर सकते हो अभी currently industry का price to earning चल रहा है शेर की 56.1 rupees अगर हम इस company के financials के और नजर दाल ते को 2018-19 में जो company का business था वो काफी अच्छा था और उस time actually में हुआ क्या था क्यूंकि मार्केट मित्ना साथ और competition नहीं था उसके तरण जो company की monopoly as well as company का business था वो बहुत अच्छी का से level पे sustain हो रहा था but 2020 में जो company का revenue उसमें भी आपको decline देखने को मिला है but what I currently think is company अपने business से फिर से revive हो रही है आप देख से जो 2020-2021 में company का जो revenue that is top line जो है company उसमें भी आपको एक अच्छा सा growth that is 40-50% का आपको uptrend देखने को मिला है उसके साथ में जो company का profit है वो भी आपको एक अच्छा से trend में आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है that is 1 करूर रुपीस के profit से company के जो 2021 में जो profit हुआ है वो almost 8 times of 2020 है और वो एक अच्छी बात है company फिर से अपने trend में reverse that is अच्छा का सा company का business हो सकता ऐसी मेरी उम्मीद है अगर मैं बात करो इस company के share holding promoter share holding pattern के बार में तो इसका जो share holding pattern वो भी काफी है अच्छा that is promoter holding है इस company के अंदर 66.35% उसके साथ में जो DII का investment है वो है सिर्फ 0.01% और उसके साथ में अगर समदल लो इस company that is एक small tap company के अंदर अगर FII का निवेश जाड़ी 5% 8% या 10% होता तो मेरे सबसे बहुत ज़्यादा positive sentiment आपको इस company के लिए देखने को मिल सकता था although public investment मतलब आप जैसे और मेरे जैसे जो जो retail credit के investors होते है उन दोगों का इस company में निवेश है 33.63% अगर हम आप company का compare करते है revenue statement की company ने किस तरह का performance दिया है so आप देख सकते हो कि September 2020 company का जो total income तोप लाइन जो है company का वो है 68 करोड रुपीस और उसके साथ में company का जो profit है वो आपको that is zero देखने को मिल रहा है that is no profit no loss as well as December 2020 में भी company का जो top line उसके नदर आपको company जो revenue है उसमें आपको growth देखने को लिए 68 करोड से 85 करोड रुप से company ने total income generate किया है पर उस time भी company जो profit है उसमें भी आपको no profit no loss ज़रूर देखने को मिला है but that is March 2021 quarter में company का total income और ज़्यादा बढ़कर हुआ that is almost compared to the previous quarter almost 20% 25% आपको total income के अंदर growth देखने को मिला है और company जो net profit है वो भी 6 करोड हो चुका है जो कि मेरे अच्छी वात है company फिर से अपना एक अच्छा सा turnaround आपको अभी currently देखने को मिल रहा है अगर हम इस company के return ratios compare करें तो हाला कि company return ratios पे आपको इतना जादा growth देखने को नहीं मिल रहा है but long term के साब से मुझे ऐसा रहते कि इस company में एक अच्छा सा प्राइस मोमेंटम आपको ज़रू बनते हुए देखने को मिल सकता है तो जादूसर नाइंटी में company का जो आर ओई पर्सेंटेज जो कि आपको तरह कि कंपनी है पर्सेंटेज देखते है जो कि आपको तरह की company के market में जितना भी पर्सेंटेज बढ़कर हो जुका 8.24 पर्सेंटेज रिटरन आइसेट पर्सेंटेज देखते हैं जो कि आपको तरह की company के market में जितने भी एसेट्स है उन एसेट के ओपर company कितना percentage of profit कमा रही है तो वो भी तरह 2019 में इस company का 13.8 पर्सेंटेज जो कि 2020 में हो गया था 0.36 पर्सेंटेज और अभी फिर से बढ़कर हो चुका है 2.59 पर्सेंटेज अब हम बात कर लेते company के leverage ratios तो leverage ratios भी compared to the previous year आपको ज debt to equity है जो कि 2019 में था इस company का 0.33 के ratio पॉम में जो की 2020 में बढ़कर हो चुका था 0.43 बट फिर से 2021 में जो company का debt to equity है वो फिर से कम हो कर हो चुका है 0.36 पर्सेंटेज जो कि एक अच्छी बात है interest coverage ratio अगर हम देखते company का तो कि अगर समझ अप्ट्रेंड में हो compared to previous year तो ये काफ 15.61 पर्सेंटेज की 2020 में गिरकर हो चुका था 1.0 पर्सेंटेज और 2021 में फिर से बढ़कर हो चुका 3.27 पर्सेंटेज अगर हम बात कर लें शेयर की तो इस शेयर को जो 5-year high price है वो आप देख सकते हो कि 229.4 रुपीज का इसका 5-year high price है और currently 109.95 पे इसने closing D है हाला कि अग अब ये शेयर है तो मिरे साब से आपको buying start करनी चाहिए डिप डिप में और second जो target होगा buying का तो वो होगा nearby 98 से लेके 900 रुपीज के बीच में आपको फिर से इसमें buying start करनी चाहिए तो ये जो दो level से वो मिरे साब से काफी strong ये आपको वापर buy करके 130, 145 के targets upset direction के अंदर आप आपको आरम से देखने को मिल सकते हैं so hope करता हूं कि आपको birla cable limited company का जो share analysis से बहुत को अच्छे समझ गया होगा और उसके उपर आपको क्या addition लेना इस company के अंदर नीवेश करना है या नहीं करना है वो भी आपको पता चल गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा